एक ये भी क्वेश्चन आया था जिसमें Cantilever Beam पर पूरे में UDL नहीं लगा है, लेफ्ट साइड से टू मीटर पे UDL लगा है और बाद का एक मीटर पे कोई लोड नहीं है और एंड पॉइंट पे भी कोई पॉइंट लोड नहीं है। इसका bending moment shear force diagram और रिएक्शन निकालना है, ये क्वेश्चन में लिखा था। पहली बात तो ये है कि फिक्स्ड एंड, अभी तक आपने सिंपली सपोर्टेड बीम के क्वेश्चन सॉल्व किए थे, कैंटिलीवर में एक एंड एकदम फ्री है और एक एंड पे क्या है, फिक्स एंड है। यहाँ पे अपवर्ड रिएक्शन आर ए तो मिलती ही है, साथ ही साथ एक मोमेंट की रिएक्शन भी मिलती है जिसे हम डिनोट करते हैं एम ए से। इन दोनों को अपन निकाल सकते हैं, दो रिएक्शन है। सबसे पहले तो summation F Y equal to zero, vertical force का सम इक्वल टू जीरो। ये लोड कुछ दिया हुआ है, हम्म, कितना दिया हुआ है क्वेश्चन पेपर में देखते हैं। ये था टू किलो न्यूटन पर मीटर रन। ये 2019 का पेपर का क्वेश्चन नंबर थ्री का सी पार्ट है और ये सिक्स मार्क्स का आया था। ये देखना आप। और इसमें पहली इक्वेशन बनेगी sum of vertical force equal to zero. सबसे पहला वर्टिकल फोर्स है आर ए, अपवर्ड है, पॉजिटिव है। डाउनवर्ड फोर्स ये UDL है, कैसे निकलता है? इंटेंसिटी UDL की प्लस UDL की लंबाई। UDL की लंबाई ये रही दो मीटर, इसलिए ये वाला है। ये वाला दो मीटर क्या है, ये रहा इंटेंसिटी। ये डाउनवर्ड है तो नेगेटिव साइन। अब एम ए, क्या ये एक वर्टिकल फोर्स है? नहीं, ये एक वर्टिकल फोर्स नहीं है, तो यह एम ए यहाँ पे नहीं आएगा। और कोई फोर्स आर ए हो गया, UDL हो गया, और कोई है ही नहीं, तो जीरो, बात खत्म। आर ए आ गया एकदम सिंपल, चार किलो न्यूटन, बढ़िया। अब moment, moment about A equal to zero equation कर लेते हैं अपन। ए के अबाउट हर फोर्स का मोमेंट लेंगे। ए के अबाउट आर ए का कोई मोमेंट नहीं, R A into zero. R B तो इस इक्वेशन में होती ही नहीं है, ए, ए, इस, इस Cantilever Beam में होती ही नहीं है, एक ही सपोर्ट है। हाँ, ये जो UDL है इसका कुछ मोमेंट आएगा ए के अबाउट, कैसे आएगा? Force into distance. Force इसका है तीव्रता UDL की मल्टीप्लाई बाय UDL की लंबाई, तो टू इंटू टू तो फोर्स आ गया, ये फोर्स है। अब इसमें डिस्टेंस करना है, और डिस्टेंस UDL का डिस्टेंस इस ए से कितना है, तो वो कैसे निकलेगा? इसके सीजी का डिस्टेंस अपन ऐसे निकालते हैं। यदि ये दो मीटर लंबा है तो मान लो इसका सीजी ये एक मीटर दूरी पे आएगा, तो मल्टीप्लाई वन होगा। ये डाउनवर्ड है तो इस पॉइंट का अबाउट ये कैसा गोल गोल घूम रहा है? एंटी क्लॉक क्लॉकवाइज तो पॉजिटिव क्लॉकवाइज घूम रहा है। और कोई मोमेंट दिख रहा है? M A M A moment है। इसको अपन यहाँ कितना माइनस एम ए लिख सकते हैं, क्योंकि एम ए अपन ने कैसे एक्ट किया हुआ मान रहे हैं, अपन एंटी क्लॉकवाइज मान रहे हैं एम ए, तभी तो बीम को गिरने से रोकेगा। तो minus M A equal to zero तो क्या इक्वेशन बन गई? ये हो गया zero plus four minus M A equal to zero. M A कितना आ गया? Four kilo newton metre, unit ध्यान रखना। R A four kilo newton more और M A four kilo newton metre. अब क्या वजह, अब तो आप इसका बहुत आसानी से शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम निकाल सकते हो। फिर से बीम को देखो, दो मीटर तक तो कैंटिलीवर में UDL लग रहा है दो किलो न्यूटन पर मीटर का, बची हुई एक मीटर एकदम फ्री है, एकदम। ये है ए, ये है बी बिंदु, ये है सी। नॉर्मली अपन क्या करते हैं, सिंपली सपोर्टेड बीम में उल्टे हाथ से सीधे हाथ की तरफ सेक्शन को ले जाते हैं। कैंटिलीवर के केस में अपन क्या करेंगे, फ्री एंड जो भी है, सी वाला एंड फ्री एंड है, यहाँ से अपन सेक्शन मान लेंगे पहले, यहाँ से सेक्शन बी तक गया है, ये है सेक्शन एक्स एक्स, इसकी दूरी सी से अपन मान लेंगे एक्स है। अब अपन इसको सीधे हाथ से उल्टे हाथ की तरफ ले जाएंगे सेक्शन को, सेक्शन एक्स एक्स जिसकी दूरी छोटा एक्स है सी से। सेक्शन के सीधे हाथ या उल्टे हाथ की तरफ वर्टिकल फोर्सेस का टोटल क्या होता है, shear force. Shear force C से बी तक, सी से बी तक क्या आएगा, सेक्शन के या तो सीधे हाथ या उल्टे हाथ का फोर्स का टोटल कर लो। इस कंडीशन में सीधे हाथ का ज़्यादा सरल पड़ेगा तो अपन सीधे हाथ का करते हैं। सेक्शन के राइट हैंड साइड पे क्या कोई वर्टिकल फोर्स है? कोई फोर्स नहीं है, तो शियर फोर्स सी से बी तक जीरो। बी से ए तक आप जाएंगे तब जाके कुछ शियर फोर्स मिलेगा। अब मान लीजिए सेक्शन अपन सरका के यहाँ तक ले आए, अब ये सेक्शन UDL में घुस गया है, मान लेते हैं अपन ये दूरी है एक मीटर, ये सी है, ये बी है, ये ए है। सेक्शन की दूरी सी से है एक्स, तो ये दूरी कितनी आएगी? पूरा एक्स है, एक्स में से वन माइनस कर दो तो इतनी बच जाएगी, एक्स माइनस वन। तो अब इस सेक्शन के सीधे हाथ पे कितना UDL है? एक्स एक्स सेक्शन के सीधे हाथ में कितना UDL है? सिर्फ इतना। कितनी लंबाई का UDL है? एक्स माइनस वन लंबाई का UDL है। तो shear force बी से ए तक का निकालना है तो सेक्शन के सीधे हाथ के UDL का फोर्स निकालेंगे। UDL की तीव्रता है दो किलो न्यूटन पर मीटर। कितना लंबा UDL है? एक्स माइनस वन। डाउनवर्ड है तो नेगेटिव कर लो साइन, वो क्या काम। इसमें x कहाँ से कहाँ तक चल जाएगा? यदि x equal to one metre है मतलब सेक्शन बी पर है। यदि x बढ़ गया तीन मीटर हो गया तो सेक्शन x x कहाँ आ गया? ए पर आ गया। तो इसमें x equal to be से ए तक करना है अपन को, c की दूरी b से और c की दूरी a से, तो एक मीटर टू थ्री मीटर, ठीक है। इससे shear force diagram बन जाएगा। shear force C पे अपना जीरो आया था, shear force B पे भी जीरो आएगा। अब ये इक्वेशन स्ट्रेट लाइन की है, हम shear force A पर निकाल लें तो x equal to three metre रखेंगे, तो minus two three minus one कितना आएगा ये? माइनस फोर किलो न्यूटन। तो shear force B पे जीरो है और ए पर माइनस फोर है, इसको अपन बना सकते हैं। Minus two minus four minus six.
सी से बी तक शेयर फोर्स ज़ीरो, तो यही लाइन है शेयर फोर्स। फिर ए पर माइनस फोर है तो ये रहा, इनको आप जोड़ दो स्ट्रेट लाइन से, ये है शेयर फोर्स डायग्राम। ठीक है, अब बेंडिंग मोमेंट डायग्राम मान लो अपन इस पे बना देते हैं बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। अब सी से बी में अगर सेक्शन है, ये सॉरी ये बी है, ये सी है, ये ए है। अब इस सेक्शन पर अगर बेंडिंग मोमेंट निकालना है तो सेक्शन के या तो सीधे हाथ की तरफ या उल्टे हाथ की तरफ जितने भी मोमेंट हैं या फोर्स है उनके जो मोमेंट लग रहे हैं उनको टोटल करना है। सीधे हाथ की तरफ क्या कोई फोर्स है? नहीं है, तो उसका कोई मोमेंट आएगा? आएगा ही नहीं। सी एक्स एक्स सेक्शन के सीधे हाथ की तरफ यहाँ कोई मोमेंट लग रहा है? है ही नहीं। तो बेंडिंग मोमेंट सी से बी तक जीरो आएगा। सिर्फ बात बची बी से ए तक की। तो देखो मान लो ये सेक्शन सरक के खसक के यहाँ आ गया, ये आ गया, इसकी दूरी है सी से एक्स मीटर, ये सी पॉइंट है, ये बी है, ये है वन मीटर, ये कितना आएगा एक्स माइनस वन। सेक्शन के राइट साइड में कौन सा फोर्स है? सिर्फ ये UDL का फोर्स है। कितनी लंबाई का? एक्स माइनस वन लंबाई का। इसकी वजह से फोर्स कितना आ रहा है? Two into x minus one. Two क्यों? क्योंकि इसकी इंटेंसिटी है टू किलो न्यूटन पर मीटर। एक मीटर की फोर्स, एक मीटर का फोर्स टू किलो न्यूटन है, तो एक्स माइनस वन मीटर लंबा कितना फोर्स लगाएगा? Two into x minus one. इसका सिर्फ इतने से UDL का कितना, सिर्फ इतने से UDL का केंद्र कहाँ है? यहाँ पे। इसका दूरी यहाँ से कितनी आएगी, इसकी दूरी कितनी आएगी? यहाँ से यहाँ तक अगर x minus one है तो यहाँ से यहाँ तक आएगी x minus one by two.
ये डिस्टेंस का अगर हमने मल्टीप्लाई कर दिया इसके फोर्स में तो हमें इस सेक्शन के अबाउट इस इतने से UDL का मोमेंट मिल जाएगा, क्योंकि मोमेंट होता है फोर्स इंटू डिस्टेंस। फोर्स हमने निकाल लिया two into x minus one, इसमें डिस्टेंस का और मल्टीप्लाई कर दो, x minus one by two. ये डाउनवर्ड है तो ये इस पॉइंट के अबाउट क्लॉकवाइज मोमेंट लगाएगा तो इसका साइन पॉजिटिव। यही है बेंडिंग मोमेंट बी से ए तक का। इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो बेंडिंग मोमेंट बी से ए तक का क्या आया, x minus one whole square. इसमें x की वैल्यू क्या पुट कर सकते हैं, बी पर सी से डिस्टेंस कितना आएगा, वन, तो x equal to one metre से ए की दूरी सी से कितनी आएगी, थ्री मीटर। तो x equal to one से थ्री मीटर रख सकते हैं। तो अब अपन क्या करेंगे, बीच बीच में थोड़ी थोड़ी दूरी पर पॉइंट निकाल लेते हैं। वन पर निकाल लेते हैं, जीरो आएगा, वन माइनस वन जीरो हो जाएगा। तो टू पर, थ्री पर सिर्फ दो पॉइंट हो जाएंगे, कम पड़ेंगे, तो one point five, two, two point five और थ्री इन पर निकालते हैं। तो क्या हो रहा है देखो, bending moment x equal to one पर आ रहा है zero, bending moment x equal to one point five पर कितना आ रहा है, पॉइंट फाइव का स्क्वायर मतलब zero point two five kilo newton metre. Bending moment x equal to two पर कितना आएगा, दो में से एक गए, वन किलो न्यूटन मीटर। इस इक्वेशन में x की वैल्यू पुट करते जा रहे हैं, आंसर आता जा रहा है। x equal to two point five पर कितना आएगा, टू पॉइंट फाइव इधर रखेंगे, वन में से माइनस होगा, वन पॉइंट फाइव का square two point two five kilo newton metre. Bending moment x equal to three metre पे कितना आएगा, थ्री में से वन गए, टू बचा, टू का square four, four kilo newton metre. इनको आपको बस प्लॉट करना है ग्राफ पर। ये रहा आपका graph, one two three four five. इनकी यूनिट क्या है, किलो न्यूटन मीटर में। इनकी यूनिट क्या थी, किलो न्यूटन में। ये शियर फोर्स की, ये बेंडिंग मोमेंट की किलो न्यूटन मीटर में है। अब आप यहाँ से प्लॉट कर रहे हो, सी से बी तक बेंडिंग मोमेंट जीरो आया था, बी के बाद बढ़ता जा रहा है। अब अपन ने अलग अलग पॉइंट लिया है। ये है, यहाँ से दूरी देखें तो यहाँ से वन मीटर है, यहाँ से यहाँ, फिर ये है थ्री मीटर, ये इस बिंदु से दूरी देख रहे हैं अपन, इनके बीच में आएगा टू मीटर, इन दोनों के बीच में आएगा वन पॉइंट फाइव मीटर, इनके बीच में आएगा टू पॉइंट फाइव मीटर। अब इसके ऊपर बना लो बेंडिंग मोमेंट वन पॉइंट फाइव पे zero point two five, zero point two five बहुत कम आएगा, इतना सा, वन का एक चौथाई। बेंडिंग मोमेंट टू पे आया वन, टू पे आया ये वन के सामने बना दिया point one. Bending moment two point five पे आया वन पॉइंट फाइव का स्क्वायर, एक बार चेक कर लेते हैं, टू पॉइंट टू फाइव ही है, तो टू पॉइंट फाइव पे टू पॉइंट टू फाइव है ना, ढाई और दो के बीच में, चलो ठीक है, है ना, टू और टू पॉइंट फाइव के बीच में आएगा टू पॉइंट टू फाइव। फिर एक्स इक्वल टू थ्री पे फोर, तो सीधे ये पॉइंट मिल गया। अभी आप देखो ये पैराबोला है, इसको आपको स्मूथ हाथों से जोड़ना है, हाथों से एक स्मूथ कर्व बना के जोड़ना है, इसलिए बीच में पॉइंट निकालने ज़रूरी है। इसको बनाने का यही तरीका है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अगर दोबारा आ जाए तो छोड़ना मत। छः नंबर का क्वेश्चन है, समझा के बनाया मैंने इसलिए थोड़ी देर लगी, वरना छः नंबर का सवाल है ये, छः मिनट में हो जाना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ज़ीरो किलो न्यूटन मीटर है, यहाँ पे बीच बीच में लिख सकते हैं zero point two five kilo newton metre, यहाँ पे लिख दो वन किलो न्यूटन मीटर, यहाँ पे लिखो कितना है two point two five kilo newton metre, और यहाँ पे फोर किलो न्यूटन मीटर। यहाँ पे शियर फोर्स की वैल्यू लिख देते हैं माइनस फोर किलो न्यूटन, यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो किलो न्यूटन। ये इसका shear force bending moment diagram है इस क्वेश्चन का, ठीक है। Thank you.